Hello everyone, this is Abhishek and I welcome you all again to Strategic Stocks. Well, this is the fourth video on options. Basically आज हम बात करेंगे options buying के व्यू पॉइंट से और समझेंगे कि ऑप्शन बाइंग में क्या क्या इम्पैक्ट होता है, क्या क्या बेनिफिट्स हैं और क्या क्या डिसएडवांटेजेस हैं। बट इससे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा आपसे कि आप पार्ट 2 ज़रूर देखिएगा ताकि आपको ये वीडियो अच्छे से समझ आ सके। आपको ऑप्शन बायर का व्यू पॉइंट समझना है तो आपको पहले कंसेप्ट ऑफ ऑप्शन समझना पड़ेगा जो हमने पार्ट 2 में समझाया था। तो चलिए let's begin the video. So option buying and option selling में क्या डिफरेंस है उसको पहले हम समझते हैं। जो स्ट्रेटजीज मैं डिस्कस करूंगा अगर वो बाय साइड से होंगी, आपको प्रीमियम पे करना होगा कुछ, तो उसको मैं डेबिट स्ट्रेटजीज बोलूँगा, ठीक है। जो सेलर पॉइंट ऑफ व्यू से होंगे, मतलब हम प्रीमियम आपको मिल रहा होगा तो उसको हम क्रेडिट स्ट्रेटजीज बोलेंगे, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, आगे से हम यही बात करेंगे। जो भी डेबिट स्ट्रेटजीज होंगी वहाँ पर आपको प्रीमियम पे करना होगा, पैसे देने होंगे। जो क्रेडिट स्ट्रेटजीज हमारी होंगी उसमें आपको प्रीमियम जो है वो मिलेगा। तो कैपिटल रिक्वायरमेंट की बात करी जाए, सबसे बड़ा जो रीज़न है ऑप्शन बाइंग का, that is आपको स्मॉल प्रीमियम पे करना पड़ता है, ठीक है। पैरेलली जो है सेलर को जो है वो हाई मार्जिन पे करना पड़ता है। इसको हम एग्जांपल से समझते हैं इन ज़ीरोधा। तो आप जैसे देख सकते हैं यहाँ पर मैंने क्या किया है, मैंने कॉल ऑप्शन जो है 17,300 स्ट्राइक प्राइस की सेल करी है, ठीक है। तो उसको सेल करने के लिए मुझे जो है मार्जिन चाहिए 1,90,000 रुपीज़ का, ठीक है। ये सेलर व्यू पॉइंट से है, सेलर को इतना पैसा जो है मार्जिन में होना चाहिए। That can be in the form of collateral also. अगर आपको कोलेटरल नहीं पता तो उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, बट इतना अकाउंट मार्जिन आपके पास होना चाहिए if you want to sell one call option. इसमें देखो तो यहाँ लिखा हुआ प्रीमियम रिसीवेबल, तो इतना प्रीमियम जो है ये सेलर को बायर से मिलेगा, ये वो पैसा है जो बायर को पे करना है। तो एक हम काम करते हैं, हम थोड़ा स्ट्राइक प्राइस और चेंज करके देखते हैं। Let's say मैं स्ट्राइक प्राइस 18,000 कर लेता हूँ और इसको ऐड करता हूँ, और एक काम करते हैं हम पिछला वाला हटा देते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक 18,000 के स्ट्राइक प्राइस को आपको सेल करने के लिए 83,000 रुपीज़ चाहिए कुछ लगभग, बट आपको जो है बाय करने के लिए सिर्फ 63 रुपीज़ चाहिए। तो कितना डिफरेंस है बाइंग साइड पे और सेलिंग साइड पे।
सो हमें यहाँ क्या फ़र्क दिखा है? हमें फ़र्क दिखा है कि कैपिटल रिक्वायरमेंट फॉर बायर्स जो है बहुत कम है, पैरेलली सेलर्स के लिए वो काफ़ी हाई है, ठीक है। रिस्क की बात करें तो रिस्क जो है बायर्स के लिए बहुत लिमिटेड होता है, ठीक है। सेलर पॉइंट ऑफ व्यू से अनलिमिटेड, मतलब कोई डिफाइंड नहीं है रिस्क का। हाँ, आप स्टॉप लॉस रखकर इसे लिमिटेड रख सकते हैं, बट अगर हम थ्योरेटिकली बात करें तो आपका रिस्क जो है सेलर के लिए अनलिमिटेड ही होता है। Then talking about the profit, profit जो है वो बायर के लिए अनलिमिटेड होता है, ठीक है, बट सेलर के लिए जो वो लिमिटेड रहता है। ये वो प्रॉफिट है जो कि आपका इसका रिस्क है। मतलब अगर आपका पिछले एग्जांपल में 11K के अराउंड का जो प्रीमियम पे किया था बायर ने, तो बायर का 11K का रिस्क है, ठीक है, जो उसने प्रीमियम सेलर को दिया होगा। पैरेलली जो है वो जो है प्रॉफिट होगा सेलर का, ठीक है। तो यहाँ से देखते हुए तो आपको सब बेनिफिट दिख रहा होगा बाय साइड से। ऑब्वियसली आपको पैसा कम देना पड़ रहा है, आपका रिस्क लिमिटेड है, आपका प्रॉफिट अनलिमिटेड है, तीनों चीज़ें बेनिफिशियल है for the buyers point of view. तो हम क्यों ना ऑप्शन बाइंग ही करें, सेलिंग क्यों करते हैं? आपको पता होगा अगर एक ट्रेड होना है एग्जीक्यूट तो एक बायर चाहिए और एक सेलर चाहिए, और ऑप्शंस में बहुत ज़्यादा ट्रेड एग्जीक्यूट होते हैं, मतलब बायर भी होते हैं और सेलर भी होते हैं। तो why do people sell, सबसे बड़ा सवाल तो यही है। सेलर में एक सबसे बड़ा रीजन जो है that is probability. Probability point of view से बाइंग में probability is low of winning और सेलिंग पॉइंट ऑफ व्यू से प्रोबेबिलिटी is high, ठीक है। That is the very reason जो है लोग सेल करते हैं, ठीक है। अब इसको हम समझ सकते हैं विद एग्जांपल ऑफ कसीनो, ठीक है, जहां सट्टा लगता है। तो let's say एक पर्सन है जो बेटिंग कर रहा है, let's say वो 100 रुपीज़ की बेट लगा रहा है, ठीक है, और ये 100 रुपीज़ किसको जाएगा? जो ओनर होगा, ठीक है। अब इसका प्रॉफिट की बात करें तो इसका प्रॉफिट बहुत ज़्यादा हो सकता है, हो सकता है ये 100 का जो है 10,000 बना दे, ठीक है, बट इसकी प्रोबेबिलिटी जो है वो लो रहेगी जीतने की, ठीक है। पैरेलली अगर बात करें ओनर की, तो ओनर का जो है प्रॉफिट सिर्फ 100 रुपीज़ ही है जो कि इसने पे किया, जैसे यहाँ पर प्रीमियम पे किया बायर ने, ठीक है, बट इसका प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग जो है वो हाई रहेगा। और अगर ये लूज करना है, और अगर हम लॉस की बात करें तो इसका लॉस बहुत ज़्यादा हो सकता है, जितना इसका प्रॉफिट होगा उतना इसका लॉस होगा। बट हमें पता है कि कसिनोज में कसिनो ओनर्स जो है काफ़ी प्रॉफिटेबल होते हैं, ठीक है। उनका मेन जो है गेम है वो प्रोबेबिलिटी का है, वो हाई प्रोबेबिलिटी के कारण जो है जीतते हैं। सो ये हमारे मेन डिफरेंसेस हैं ऑप्शन बाइंग और सेलिंग के। इसको हम थोड़ा और समझते हैं अच्छे से by using pay off graph.
देखो थोड़ा सा टेक्निकल लगेगा, बट अगर आपको ऑप्शंस को इन डेप्थ समझना है तो आपको पे ऑफ ग्राफ को समझना पड़ेगा, ठीक है। ये कॉल ऑप्शन का बाय का है और ये पुट ऑप्शन के बाय का है, ठीक है। पुट ऑप्शन बाय करना मतलब हम बेरिश माइंडसेट रख रहे हैं मार्केट का। अगर हम कॉल ऑप्शन बाय कर रहे हैं तो हम बुलिश माइंडसेट रख रहे हैं, ठीक है। मतलब मार्केट ऊपर जाएगा तो हमें फ़ायदा मिलेगा, मार्केट नीचे जाएगा तो पुट ऑप्शन में हमें बाय करने में फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। तो ये हमारा जो है एक पे ऑफ चार्ट है जहां पर ऊपर को प्रॉफिट होता है, नीचे लॉस होता है। इस तरफ को आपका स्पॉट प्राइस आगे की तरफ को है और स्पॉट प्राइस पीछे की तरफ को है मूवमेंट में। इस चार्ट को मैं और अच्छे समझता हूँ। तो वही पे ऑफ चार्ट आपका यहाँ पर लगा हुआ है, ठीक है। मार्केट करंटली जो है वो मार्केट करंटली 70,500 के आसपास है, ठीक है। और मैंने क्या किया हुआ है, मैंने एक कॉल ऑप्शन जो है 70,500 का ऐड किया हुआ है, ठीक है, जिसके लिए मुझे प्रीमियम पे करना पड़ेगा 82 रुपीज़ के अराउंड, ठीक है। लगभग ये इंटू 50 कर लीजिए तो ये 4,000 के आसपास हो जाता है, 4,100 के आसपास, ठीक है, जो कि मेरा मैक्सिमम लॉस है, ठीक है। मेरा मैक्सिमम प्रॉफिट अनडिफाइंड है। सो क्योंकि आप एक प्रीमियम पे कर रहे हैं 4,000 रुपीज़ का, ये ऑलरेडी आप सेलर को दे चुके हैं, ठीक है, तो आपका प्रॉफिट जो है एग्जैक्टली सेम प्राइस पे नहीं आएगा। जिस स्पॉट प्राइस पे आपने खरीदा है वहाँ पर ही रह गए तो आपको लॉस होगा, ठीक है। आपको जो है ब्रेक इवन जो है वो कुछ आगे आएगा, जो मैंने आपको पार्ट 2 में समझाया था। आपका ब्रेक इवन है 70,583, ठीक है। और उससे पीछे देखेंगे आप तो हर प्राइस पे आपको लॉस जो है वो फिक्स्ड ही है, 4,108 का ही लॉस हो रहा है, ठीक है। बट प्रॉफिट की अब बात करें तो जैसे जैसे प्राइस बढ़ना शुरू होगा और वो बहुत ज़्यादा स्पीड से राइज करेगा, उतना ही स्पीड से आपका प्रॉफिट राइज करेगा, ठीक है। तो आपको 4,000 का लॉस हो सकता है जो आपके प्रीमियम पेड किया है आपने, और आप क्लियरली देख सकते हैं आपको 40, 50 हज़ार, 60 हज़ार जितना मर्जी प्रॉफिट हो सकता है। तो हम वापस चलते हैं चार्ट्स की तरफ। सेम इसी तरह से जो है पुट का है। पुट में आपको प्रॉफिट कब होगा, जब आपका मार्केट गिरेगा, ठीक है। तो पीछे की तरफ को आपको प्रॉफिट दिख रहा है यहाँ पर, और लॉस रहेगा अगर मार्केट आगे बढ़ेगा, ठीक है। बट आपका लॉस जो है वो डिफाइंड है, वो आपका एक फिक्स्ड लॉस है। इसको हम समझते हैं फिर से चार्ट में। तो आप देख सकते हैं ये पुट ऑप्शन बाय का आपका जो पे ऑफ चार्ट है, जहां पर आपका जो है प्रीमियम पेड जो है वो 84 रुपीज़ के आसपास है। That means आपका मैक्सिमम लॉस जो है वो this into 50 that is 4240 का रहेगा। पैरेलली जो है आपका प्रॉफिट जो अनडिफाइंड है, अगर मार्केट गिरती ही जाएगी, जैसे आप यहाँ देख सकते हैं क्लियरली, मार्केट अगर गिरती ही जाएगी तो आपका प्रॉफिट जो है वो बढ़ता ही जाएगा।
सो आपका मैक्सिमम रिस्क जो है वो अगर मार्केट बढ़ती ही गई तो आपका 4240 ही कैप्ड रिस्क है, ठीक है। But the probability of winning जो है वो कम है, 41% के आसपास जो है प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग दिखा रहा है यहाँ पर, ठीक है। ये iv based calculation होती है, बट एक्चुअल में आप मान के चलिए कि 33% के आसपास आपका विनिंग प्रोबेबिलिटी आप options buying में मान के चलिए। ज़्यादा हम इसको इन डेप्थ में नहीं जाएंगे, ठीक है, इसको हम धीरे धीरे समझना शुरू करेंगे, बट payoff chart के साथ आपको कंफर्टेबल होना पड़ेगा। तो बात करते हैं कि ऐसा क्यों है, प्रोबेबिलिटी कम क्यों होती है, ठीक है। प्रोबेबिलिटी कम का सबसे बड़ा रीज़न है टाइम। टाइम जो है वो प्रीमियम को जो है कम करता ही जाता है। जैसे जैसे आपका टाइम टू एक्सपायरी जो है वो कम होना शुरू होगा, वैसे वैसे आपका प्रीमियम में डिके आएगा, ठीक है। वो क्या हो रीज़न है उसका, उसका रीज़न जो है एक्सट्रिंसिक वैल्यू है। मैंने आपको पार्ट 3 में एक्सट्रिंसिक वैल्यू के बारे में बताया था, ठीक है। एक्सट्रिंसिक वैल्यू जो है वो जीरो की तरफ टेंड करता है, ठीक है, एक्सपायरी पर। तो उस कारण जो है आपका प्रीमियम जो है वो डिके होता ही रहता है, ठीक है। तो मान लो आप कॉल ऑप्शन बायर हो, तो कॉल ऑप्शन बायर में आपको डायरेक्शनल अप्रोच आपकी फास्ट होनी चाहिए ऊपर की तरफ, तभी आपको बाय करने को फ़ायदा होगा, क्योंकि इसमें से कुछ प्रीमियम जो है वो टाइम वैल्यू के साथ साथ चला जाएगा, ठीक है। तो आपको जो है अपवर्ड्स डायरेक्शन में ही प्रॉफिट होगा, डाउनवर्ड और साइडवेज डायरेक्शन में आपको लॉस होगा, और अगर आपका लॉस हो रहा है तो कॉल सेलर का जो है वो प्रॉफिट होगा, ठीक है। तो एक साइड पे आपको जो है प्रॉफिट मिलेगा और दो साइड पे आपको लॉस मिलेगा अगर आप बाय करके चल रहे हो ऑप्शन को, ठीक है। इसको हम सिमुलेटर में समझते हैं। तो जैसे मैंने एक क्या काम कर रखा है, स्पॉट प्राइस जो है इस टाइम जो है 17,120 के आसपास है, ठीक है। मैं सिमुलेट कर रहा हूँ एक्चुअली कि कॉल ऑप्शन में क्या होता है। मैंने क्या कर रखा है, मैंने 17,100 की कॉल ऑप्शन बाय करी है, ठीक है, 187.45 के प्रीमियम पे करके। मेरा मैक्सिमम लॉस जो है वो 9,372 है। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर जो है आगे बढ़ाकर टाइम देख रहा हूँ, सिमुलेट कर रहा हूँ कि एक्चुअली क्या हुआ होगा इसके प्रॉफिट लॉस में। तो आप देख सकते हैं कि देखो जैसे ही आगे बढ़ता हूँ मैं तो मार्केट जो है वो नेक्स्ट डे पहुंची कुछ 70,416 पर, ठीक है। काफ़ी बुलिश व्यू पॉइंट हुआ क्योंकि पिछले दिन जो है मार्केट थी 70,120 पे जब आपने कॉल ऑप्शन खरीदा, और नेक्स्ट डे जो है 70,416 पे आपको अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। तो आप कह सकते हैं जितना आपने पे किया था उतना ही आपको प्रॉफिट हो रहा है। अब आगे देखते हैं क्या होता है।
नेक्स्ट डे जो है 24 मार्च, that is expiry, आपने 70,120 पे जो है कॉल ऑप्शन खरीदा था, ठीक है। स्पॉट प्राइस जो है 70,224 है। That means आपका डायरेक्शन जो है कॉल का बुलिश व्यू पॉइंट सही रहा, बट आपको ओवरऑल देखिए मार्केट में लॉस ही हो रहा है, ठीक है। और at the end of the expiry देखें तो at the end of the expiry, let's say मैं टाइम कर देता हूँ, at the end of the expiry एक बार पहले स्पॉट प्राइस देखते हैं। आपका स्पॉट प्राइस बंद हुआ है कुछ 17,205 पे, ठीक है। आपने कितने पे लिया था? 17,120 पे। आपका व्यू पॉइंट सही रहा, आपने सोचा था मार्केट ऊपर जाएगी और मार्केट बिल्कुल ऊपर गई है, ठीक है। बट 2 दिन में आपको फ़ायदे की जगह क्या हुआ, नुकसान। 3,000 रुपये का आपको नुकसान हो गया, लगभग 30% का आपको नुकसान हो गया इस ट्रेड में। तो इसका कल्प्रिट कौन रहा? इसका कल्प्रिट टाइम रहा। जैसे ही टाइम आपका बढ़ा एक्सपायरी की तरफ को, तो आपका जो है लॉसेस होने शुरू हो गए, क्योंकि प्रीमियम डिके हो गया because of time, ठीक है। अभी हम बेसिक्स ही चल रहे हैं, हम ज़्यादा इन डेप्थ नहीं जाएंगे, आगे आगे धीरे धीरे समझेंगे हम कि क्या होता है, क्यों होता है ऐसा। सो आज की वीडियो के लिए इतना ही। हमने जाना कि ऑप्शन बायर में टाइम आपको काफ़ी तंग करता है, हमने जाना कि payoff charts कैसे होते हैं इनके, और हमने इस एक डिफरेंस समझा option buyer and seller point of view से। सो आज की वीडियो के लिए इतना ही है। Thank you everyone, take care, tata, bye bye. जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।